नमस्कार दोस्तों, मैं ANSARI SIR NIRNAY ACADEMY YouTube channel में आपका पुनः स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इसके पिछले वीडियो में हमने आपको वर्णों के बारे में विशेषता जानकारी दे दी। अब लेके चलते हैं वर्णों के उच्चारण स्थान की तरफ। वर्णों के उच्चारण स्थान से क्या तात्पर्य है? वो उच्चारण स्थान का मतलब होता है कभी-कभी उच्चारण स्थान न दे करके बोलने का आधार दे दे तो भी आप समझ जाइएगा कि बोलने के आधार हैं, बोलने का आधार है। अर्थात बोल, जो हम वर्णों का उच्चारण करते हैं, ध्वनियों को बाहर निकालते हैं, वे किस स्थान से आते हैं, किस स्थान के सहयोग से आते हैं, उन्हें ही क्या कहा जाता है? उच्चारण स्थान या बोलने के आधार। और हिंदी जगत में बोलने के स्थान सात हैं दोस्तों। उच्चारण स्थान कुल कितने? कुल संख्या बराबर दोस्तों सात है। इस तरह से सात कौन कौन से हैं दोस्तों, तो बताते हैं आपको। उच्चारण स्थान का नाम, नाम कौन कौन से? कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिका और जिह्वा की जड़। कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिका और जिह्वा की जड़, ये सात उच्चारण स्थान हैं। ये सात ऐसे स्थान हैं जहां से वर्णों का उच्चारण होता है। मतलब कंठ, कौवा जिसको कहते हैं, हलक जिसको कहते हैं, वह कंठ होता है। वहां के सहयोग से बोले जाने वाले वर्ण कंठ कहलाते हैं। तालु से बोले जाने वाले वर्ण तालु कहलाते हैं। मूर्धा, तालु के ठीक बगल का भाग मूर्धा होता है, उसको स्पर्श करके जब बाहर वायु निकलती है तो मूर्धा। दंत, दांत को के सहयोग से बोले जाने वाले वर्ण जो उच्चारण स्थान है वो दंत कहलाते हैं। और ओष्ठ के सहयोग से जो उच्चारण स्थान होता है वो ओष्ठ होता है। नासिका के सहयोग से नासिका और जीवा की जड़ के सहयोग से जिह्वा की जड़। अर्थात ये उच्चारण स्थान है। अगर कभी एग्जाम में आपसे पूछे कि कंठ से, कंठ उच्चारण स्थान से, कंठ उच्चारण स्थान से बोले जाने वाले वर्ण क्या कहलाते हैं दोस्तों, तो आपको बता दें कंठ से बोले जाने वाले वर्ण जो कहलाते हैं वे कंठ्य कहलाते हैं। ये विशेषण बन जाएंगे क्योंकि ये वर्णों की विशेषता बताते हैं। लेकिन ये क्या है दोस्तों, ये संज्ञा है, नाम है, लेकिन वे विशेषण का काम करेंगे। वैसे ही तालु से बोले जाने वाले जो वर्ण होंगे दोस्तों वे भी क्या होंगे, तालव्य होंगे। इसी तरह से दोस्तों आपको बता दें मूर्धा से बोले जाने वाले वर्ण जो होंगे वे मूर्धन्य होते हैं। इसी तरह से दंत से बोले जाने वाले वर्ण दंत्य होते हैं। ओष्ठ से बोले जाने वाले वर्ण ओष्ठ्य होते हैं।
नासिका से बोले जाने वाले वर्ण नासिक्य वर्ण होते हैं। तालव्य वर्ण, कंठ वर्ण, मूर्धन्य वर्ण, दंत वर्ण, ओष्ठ वर्ण, नासिक्य वर्ण। और जिह्वा की जड़ से बोले जाने वाले वर्ण जिह्वा मूलीय वर्ण कहलाते हैं। कौन से वर्ण दोस्तों? जिह्वा मूलीय वर्ण। इस तरह से ये वर्णों के नाम हैं, इसलिए ये विशेषण हैं, ये उच्चारण स्थानों के नाम हैं, इसलिए ये संज्ञा है। अब लेके चलते हैं आपको वर्णों के उच्चारण स्थान की तरफ कि किन वर्णों का कैसे कैसे उच्चारण किया जाता है। और पते की बात बताते हैं दोस्तों, दो तरीके से। पहले तो हम लेके चलते हैं आपको व्यंजन वर्णों के उच्चारण स्थान की तरफ। व्यंजन वर्णों के उच्चारण स्थान, व्यंजन वर्णों के उच्चारण में कंठ, अगर इसको शॉर्टकट तरीके याद करना है कतामुदो याद कर लीजिए। क्या दोस्तों? कतामुदो ट्रिक, कतामुदो, कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ, कंठ, कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ, कतामुदो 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 कतामुदो, इस तरह से भी आप याद कर सकते हैं। दूसरी चीज, कंठ से बोले जाने वाला वर्ण जो होगा उसकी विशेषता क्या होगी, कैसे पहचाने हम अगर याद न हो तो एग्जाम हॉल में। तो दोस्तों बता दें आपको, एग्जाम हॉल में बैठ जाइए और बोलते समय अगर गले का ये भाग अंदर दबे और अंदर से इस तरह से ज्वाइंट हो तो समझ जाइए वह कंठ से आवाज आती है। अर्थात कंठ को स्पर्श करके जब वायु बाहर आती है तो वह कंठ कहलाता है। और ताल को स्पर्श करे, चाहे पूरी तरह से चाहे आंशिक, तो समझ जिह्वा, अगर जिह्वा किसको स्पर्श करे, तालु को, बोलते समय तालु को अगर जिह्वा स्पर्श कर ले या तालु के करीब चली जाए, समझ जाइए वह तालु उच्चारण स्थान होता है। और जिह्वा, जिह्वा किसको, जिह्वा ऊपर उठकर पीछे मुड़े तो समझ जाइएगा वो मूर्धा से है। दंत, अगर जिह्वा दांत को स्पर्श करे, अब चाहे आंशिक करे चाहे पूर्ण रूप से करे। इसी तरह से जब ओष्ठ, जब दोनों ओष्ठ सट जाएं या गोल हो जाएं तो समझ जाइएगा वह कहां से उच्चारण होगा, ओष्ठ से होगा। जैसे आपको बताते हैं हम, व्यंजन वर्णों में स्पर्श व्यंजन का, किसका? स्पर्श व्यंजन का उच्चारण स्थान, स्पर्श व्यंजन का उच्चारण स्थान। अब देखें अब आप दोस्तों, स्पर्श व्यंजन जैसे जिस क्रम में ये कतामुदो याद है, कतामुदो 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 कतामुदवो कतामुदवो, इसी तरह से कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ यही है कतामुदो। जिस क्रम में ये याद है उसी क्रम में क ख पूरा पढ़ डालिए आप। मतलब क वर्ग, फिर कौन वर्ग आता है? च वर्ग, उसके बाद कौन सा वर्ग आता है? ट वर्ग, फिर कौन सा वर्ग आता है? त वर्ग, उसके बाद कौन सा वर्ग आता है? प वर्ग। इस तरह से आपने देखा पांचों वर्ग इसी क्रम में आते हैं जिस क्रम में ये ट्रिक आपने याद किया है। कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ कतामुदो कतामुदो कतामुदो, तो कतामुदो कतामुदो अर्थात कंठ के अंतर्गत कंठ क वर्ग आएगा, कता ता क ता ता मतलब ताल के अंतर्गत कौन च वर्ग आएगा, और मूर्धा के अंतर्गत ट वर्ग आएगा, और दंत के अंतर्गत त वर्ग आएगा, और ओष्ठ के अंतर्गत प वर्ग आएगा। इस तरह से दोस्तों आपने देखा क ख ग घ और ङ, ये जो आते हैं आपके कंठ के अंतर्गत आते हैं, और च वर्ग में च छ ज झ और य ये कहाँ आते हैं? तालु के अंतर्गत आते हैं। और ट वर्ग ट ठ ड ढ ण ये किसके अंतर्गत आते हैं? ट वर्ग के अंतर्गत। त थ द ध न इसके अंतर्गत आते हैं। फिर प फ ब भ और म, इस तरह से आप प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। इनको बोलते समय आप देख लीजिए ओष्ठ सटते हैं कि नहीं आपका, प प जरूर सट जाएंगे। इनको बोलिए आप, देखिए आपकी जिह्वा दांत को टच करती है कि नहीं करती है, त त जरूर टच कर लेगी, त थ द। इसी तरह से ट वर्ग को बोलिए आप, देखिए जिह्वा पीछे मोड़ने ना पाए और बोल लीजिए आप, नहीं बोल पाएंगे। इसी तरह से च वर्ग बोलिए आप, बोलने की चेष्टा करेंगे तो भी नहीं बोल पाएंगे। क्यों? क्योंकि बिना तालु को स्पर्श किए नहीं बोल पाएंगे आप, क्योंकि च कहेंगे तो जिह्वा तालु को जरूर टच कर लेगी। इसी तरह से यहाँ का अंदर का भाग कंठ स्पर्श करता है इसलिए। और दोस्तों आपको बता दें, जिस क्रम में कतामुदो याद है अर्थात कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ, ये क्रम यही रहेगा, अपने आप कर लेंगे आप 25 वर्णों के स्थान। लेकिन दोस्तों ये वर्ग के पांचवें अक्षर हैं, मैंने आपको बताया था वर्ग के पांचवें अक्षर क्या कहलाते हैं? अनुनासिक कहलाते हैं। अनुनासिक का उच्चारण स्थान जो होता है मुख और नासिका दोनों से होता है। मुख से इसका उच्चारण स्थान कंठ हुआ, इसका ताल हुआ, इसका मूर्धा हुआ, इसका दंत हुआ, इसका ओष्ठ हुआ। लेकिन सब में नासिका आपको जोड़ना पड़ेगा, इसलिए इसका उच्चारण स्थान कंठ और क्या? नासिका, सब में नासिका जोड़ देना पड़ेगा। इसका तालु तो हुआ ही, लेकिन नासिका साथ में। इसका मूर्धा तो है ही, लेकिन साथ में नासिका, सब में नासिका जोड़ना। इसका दंत तो है ही, लेकिन साथ में नासिका। इसका ओष्ठ तो है ही, लेकिन साथ में नासिका। इस तरह से वर्ग के पांचवें अक्षरों के दो दो उच्चारण स्थान होते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको लेके चलते हैं हम, स्पर्श व्यंजन हो गए। अब कहाँ अंतस्थ और ऊष्म व्यंजन की ओर चलते हैं। अंतस्थ और ऊष्म व्यंजन, ऊष्म या संघर्षी व्यंजन कौन कौन से होते हैं आप जानते ही हैं इनका क्रम। जैसे आपको पता है, हमने आपको कतामुदव बताया था। जब अंतस्थ और ऊष्म को हल करने लगेगा तो ऊपर का क और नीचे का ओ हटा दीजिएगा, क्योंकि ये दोनों इसके अंतर्गत नहीं आते। अब आपको पता है यारो लाओ, यर लव, यही आता है। और इसमें क्या होता है, श ख कहते हैं लोग, श श, फिर स, उसके बाद क्या आता है, ह आता है। इस तरह से आप लोगों ने देखा दोस्तों कि तालु के अंतर्गत य और श आता है, मूर्धा के अंतर्गत र और मूर्धन्य श आता है, और दंत के अंतर्गत आपका ल और स आता है। और दोस्तों बता दें, ये व जो है इसका उच्चारण दो जगह से आता है। देखिए कैसे, व व व ओष्ठ गोल हो जा रहा है, और ओष्ठ गोल होने पर कहाँ से आ रहा है, ओष्ठ से आ रहा है। अगर बोलते समय ओष्ठ का सहयोग लेंगे तो उच्चारण स्थान क्या है, ओष्ठ। लेकिन ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ओष्ठ जब ओष्ठ में खिंचा होगा तो उसी के समानांतर जिह्वा भी होती है, वो भी आगे की ओर आगे आने की कोशिश करती है, और जिह्वा बिना ऊपर उठाए आप नहीं बोल सकते हैं, अर्थात दांत के करीब जिह्वा जरूर आ जाती है। इसलिए इसका उच्चारण स्थान होता है दंत और ओष्ठ। ह, अब बोलते समय जिह्वा इधर उधर नहीं भाग रही है, और याद रखिएगा जब जिह्वा इधर उधर न भागे, ऊपर नीचे इधर उधर न जाए, तो समझ जाइएगा कहाँ से आता है दोस्तों, वह कंठ से आता है। इस तरह से व्यंजन वर्णों के उच्चारण स्थान कंप्लीट हो गए। अब आपको बताते हैं स्वर वर्णों के उच्चारण स्थान। स्वर वर्णों के वर्णों के उच्चारण स्थान दोस्तों, स्वर वर्णों में भी आपको पता है, और बता दें कतामुदाओ मत भूलिएगा।
कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ, कंठ ताल मूर्धा दंतोष्ठ, कदा मुदो कदा मुदो कदा मुदो। और एक सबसे पते की बात, जब आप स्वरों का उच्चारण स्थान हल करने लगिएगा तो सेम स्ट्रक्चर वाले एक ही जगह से आएँगे, अर्थात जहाँ से अ का आएगा वहीं से आ का, जहाँ से ऊ का आएगा वहीं से ऊ का, जहाँ से ओ का आएगा वहीं से ओ का, इत्यादि। समझ जाइए अब आप। इस तरह से आप जिस क्रम में ये याद किए हैं उसी क्रम में उसको पढ़िए। अ, आ, ई, ई और उ, ओष्ठ गोल कर रहे हैं, इसका मतलब कहाँ पहुँच गए आप? ओष्ठ में पहुँच गए। उ और उ। उसके बाद दोस्तों क्या आता है आपका? री और दीर्घ री तो यूज नहीं होता है, और री ये भी नहीं यूज होता है, लेकिन इतना तो आप जान सकते हैं। और बता दें आपको जो संध्यक्षर होते हैं इनके दो दो उच्चारण स्थान होते हैं। जैसे देखें आप, ए जहाँ से होगा वहीं से ए का भी बोला जाएगा, सेम स्ट्रक्चर वाले हैं। जहाँ से ओ का होगा वहीं से औ का भी होगा उच्चारण स्थान। और आप जानते हैं कि ए का निर्माण अ और ई से हुआ है, तो अ का उच्चारण स्थान कंठ होता है और ई का उच्चारण स्थान तालु होता है। इसलिए जो ए का उच्चारण स्थान होगा वह कंठ तालु होगा, जब ए का होगा तो वही ऐ का भी, भी होगा, अर्थात ए या ऐ का उच्चारण स्थान कंठ तालु है। आप जानते हैं कि ओ का निर्माण अ और उ से हुआ है, हमने आपको वर्णों में बताया। अ का उच्चारण स्थान अ, जिह्वा इधर उधर नहीं भागी, इसका मतलब कंठ है। उ, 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 ओष्ठ गोल हो जा रहा है, इसका मतलब कहाँ से आ रहा है? ओष्ठ से। अब आप देख रहे हैं कि दोस्तों कि ओ का उच्चारण स्थान कंठ और ओष्ठ है, तो जब ओ का होगा तो ओ का भी क्या होगा? कंठ और ओष्ठ होगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों लेके चलते हैं आपको अयोगवाह वर्णों के उच्चारण स्थान। उच्चारण स्थान जैसे अनुस्वार का, किसका? अनुस्वार का, इसका उच्चारण नासिका से होता है दोस्तों, इसलिए इसका उच्चारण स्थान क्या है? नासिका है। अ का नहीं लेंगे उच्चारण स्थान क्योंकि ये तो सहयोग के रूप में ले रहे हैं, लेकिन मूलतः ये अनुस्वार ही होता है, इसलिए इसका उच्चारण नासिका है। जैसे हम कह दें ये क्या है? विसर्ग। इसका जब उच्चारण करते हैं हम तो दोस्तों ह का उच्चारण कहाँ से करते हैं हम? ह का उच्चारण जो करते हैं दोस्तों हमें पता है ह का उच्चारण हम कंठ से करते हैं, इसलिए इसका भी उच्चारण स्थान क्या है दोस्तों? कंठ है। इसके बाद दोस्तों जिह्वा मूलीय वर्ण जरा सा देखें आप, जिह्वा मूलीय वर्ण दोस्तों, जिह्वा मूलीय वर्ण आपको बता दें, क अथवा ख से पहले जब आधा विसर्ग, ये क्या है? अर्ध विसर्ग का सिंबल है। मतलब ये अर्ध विसर्ग है, इससे बड़ा विसर्ग होता है, ज़्यादा समय लगता है, और इससे भी ज़्यादा समय ह में लगता है। जैसे positive, comparative and superlative degree, वैसे ही गुड, बेटर, बेस्ट की तरह समय लगने के आधार पर सबसे कम समय इसमें लगता है, इससे ज़्यादा बोलने में इसको लगता है, और सबसे ज़्यादा समय ह को बोलने में लगता है। तो वही ये अर्ध विसर्ग हैं, इनका उच्चारण किस तरह से होता है? आधे ह की तरह होता है। ह से मतलब विसर्ग आधे विसर्ग की तरह होता है। और ऐसे वर्णों का उच्चारण आपको दोस्तों बता दें, कभी पूछेगा हिंदी वगैरह में तो ऐसे ही पूछ लेगा, नहीं तो वैसे बहुत पूछता नहीं है। और बता दें दोस्तों, इनका जो उच्चारण होता है, इनका जो उच्चारण स्थान है, उच्चारण स्थान वह दोस्तों जिह्वा की जड़ है। जिह्वा के जड़ भाग से इनको बोला जाता है। इस तरह से दोस्तों आपको हमने उच्चारण स्थान संपन्न कर दिया। अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम आपको प्रयत्न बताने जा रहे हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों।